आप कहरें से संशोधन बिल से इंसाफ मिलेगा, जो विरोध कर रहे हैं वो कहरें कि मुसलमानों का हक मार दिया जाएगा देखिए उनको मुसलमानों के हक से कोई लिंदन नहीं है अगर मुसलमानों की चिंता कॉंग्रेस को समाजवादी पारिटी को होती तो इतने साल उन्होंने शासन किया एक प्रतिशत तो मुसलमान सुधर जाता उसका आरतिक स्थर एक प्रतिशत तो सुधर जाता वो तो नीचे नीचे गया, उसके हला तो खराब खराब ही हुई वो तो पंक्चरवाला ही बना ना इंडस्टीलिस थोड़ी बना वो तो पेचकस लेकर ही घुम रहा है ना उसने मोटर गाली बनाने का काम तो शुरू ने किया क्योंकि ये सारी परटिया चाहती है मुसल्मान गरीब रहे मुसल्मान पिछडा रहे मुसल्मान को communal हम बनाए ताकि अपनी रोटिया हम सेख पाए ये मुसल्मानों को न वक्त बोर्ड के बारे में कुछ मालूम है न इस act के बारे में मालूम है बड़े लोगों को मालूम होगा जनरल विक्ति को कुछ मालूम नहीं है उनके नाम पर अपनी रोटिया सेखने का कारेकरम ये कॉंग्रेस और सारी पार्टिया कर रही है। एक सोशल मीडिया पर बड़ा कैंपेइन के रूप में चल रहा है सर। लोग वफ संशोधन बिल को लेकर ही पूछ रहे हैं कि अगर एक सेकुलर देश में किसी और धर्म के पास ऐसा कोई बोर्ड नहीं है कि वो जहां उंगली रख दे वो जमीन उसकी हो जाती है एक धर्म विशिश के पास यह अधिकार क्यों क्या ये बाकी के लिए इंजस्टिस देखे बात तो यह सही है और इसलिये हम लोग तो देख में एक कानून चलना चाहिए और आज गोव उसका उधर अनए गोवा में सबसे पहले समाननागरी कानून आया और उसके तहट आज गोवा जहाँ माइनौरिटी इतने बड़े पैमाने पर है कोई कंप्लेंट नहीं करता किसी कंप्लेंट नहीं है तो इसलिए हम ये मानते हैं कि केवल धर्म के नाम पर इस प्रकार के कंसेशन्स लेना ये ब अपना धर्म वो ठीक तरीके से पाले इसकी पूरी आजादी है उनकी जो रिच्वल से उसकी पूरी आजादी है उनकी जो प्रॉपर्टी जो उनको बिलॉंग करती है उसको प्रोटेक्ट करना ये भी मैं ऐसा मानता हूँ उनका अधिकार है लेकिन कोई भी प्रॉपर्टी मेरी है, मैं उंगली रख दूँ वो प्रापटी मेरी है, पूरा गाव मेरा है, यह नहीं चलेगा. वफ पे सर हम लोगों ने रिपोर्ट की, तो अब दिल्ली में ऐसे कई मामले सामने आए, और हाल ही में अपने गर सुना हो, तो दिल्ली के छे मंदिरों पर वफ ने अपना दावा ठोक दिया, एक सम्शान घाट भी वहाँ पर है, कूडागर भी वहाँ पर, इसमें दावा ठोका गया. हम लोग की रिपोर्टर्स हमारे सहोगी वहाँ पहुंचे, तो वहाँ की जो कमेटी के सदस्य थे, वो कागज लेकर तयार थे, कि प्रॉपर्टी पुछते नहीं हमारी है, वफ को चैलेंज वो कर रहे हैं, कैसे मामले महराश्च के अंदर भी हैं? महराश्च में भी यह बहुत बड़े पैमाने पर हुआ है, कई जगह पर, सोलापूर जैसी जगह है, सोलापूर में जहां लोग बैठे हुए, सालों से, चालीस सालों से, एक दिन में वक बोर्ड ने सारी जमीन अपने नाम से कर ली, और वो सारे बिचारे लोग अब तकलीफ में, तो ये सारी चीज़े हर जगह हमको होती हुई दिखाई पड़ती है, और विशेश रूप से, कॉंग्रेस की सरकार ने उस समय जिस प्रकार से वफ के बिल में संशोधन किया, उस संशोधन के कारण, इस प्रकार की ताकत उनोंने दे दी, कि आपकी मेरी जमीन पर किसी भी दिन, वो कोई एक डॉक्यूमेंट तयार करते हैं, और उस डॉक्यूमेंट को दिखा कर अपना कबजा कर लेते हैं, तो ये बहुत गलत बात है, देखिए, इसमें ट्रांसपरंसी होनी चाहिए, और वो ट्रांसपरंसी लाने का प्रयास, ये वक्फ का बिल यहा